मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं AK service and food equipment channel और इस वीडियो में हमारे पास है one deck two tray gas oven जिसका मॉडल नंबर है H G B twenty Q और यहाँ पर ये जो ब्रांड नेम है वो Zoviaa का one deck two tray gas oven है और इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि आप one deck two tray gas oven में कितने Cake sponge का प्रोडक्शन निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो क्लाइंट हैं वो one deck two tray gas oven को यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट साइज़ के यानी अलग अलग साइज़ों के यहाँ पर Cake sponge को बेक किया जा सकता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो Cake sponge की वो क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और हम इस वीडियो में डिटेल पे बात करेंगे कि आप छः इंच के, सात इंच के और नौ इंच के कितने मोल्ड के केक के sponge को बेक कर सकते हैं एट अ टाइम और अगर घंटों में बात की जाए तो आप कितना प्रोडक्शन निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा साइज़ है वो हमारा छः इंच के केक के मोल्ड का साइज़ है और यहाँ पर जो इसकी डायमेंशन है केक के मोल्ड की अंदर से छः इंच है और जो बाहर से इसका साइज़ है वो छः point two point five, six point two five inch इसका साइज़ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टोटल केक के मोल्ड आ रहे हैं वो करीबन आपके सत्रह मोल्ड आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सत्रह मोल्ड के केक के sponge को बेक कर सकते हैं। आप बात करते हैं यहाँ पर जो केक के sponge को बेक करने के लिए आपके 30 मिनट के टाइम के ड्यूरेशन में आप केक के sponge को बेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह और दो आगे मोल्ड हैं तो सत्रह केक के sponge के मोल्ड लगते हैं अगर आप इसमें छः इंच के मोल्ड लगाते हैं। और यहाँ पर अगर प्रोडक्शन की बात करते हैं तो तीस मिनट के अकॉर्डिंग अगर देखते हैं तीस मिनट में तो हमारे दो लॉट निकलते हैं। तो यहाँ पर हमारे सत्रह दूनी चौंतीस केक के sponge बनते हैं छः इंच के। और यहीं पर अगर हम 10 घंटे की बात करते हैं तो 10 घंटे अगर प्रोडक्शन कंटिन्यू चलता है तो 340 केक के sponge बनते हैं। और यहीं पर अगर हमारा जो टाइम होगा वो अगर 45 मिनट होगा तो चार घंटे में हमारे अड़सठ केक के sponge बेक होंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर जो हमारे जो केक के मोल्ड का जो दूसरा साइज़ है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है Cake sponge के साइज़ को, वो है सात इंच का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो सात इंच के केक के मोल्ड है वो यहाँ पर आपके बारह आते हैं, तीन छः नौ बारह मोल्ड आप इसमें काफ़ी आसानी से रख सकते हैं। और जो इसकी आउटर डायमेंशन है वो आपकी seven point two five inch है केक के मोल्ड के साइज़, जो कि बाहर से। आप बात करते हैं कितना प्रोडक्शन निकलता है। अगर आप तीस मिनट के अकॉर्डिंग देखते हैं तो हमारा एक घंटे में चौबीस sponge निकलते हैं और दस घंटे में करीबन हमारे दो सौ चालीस sponge आप बेक कर सकते हैं अगर आप सात इंच के यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर नौ इंच के केक के मोल्ड के साइज़ की। तो आप देख सकते हैं नौ इंच के यहाँ पर जो केक के मोल्ड के साइज़ है वो करीबन आपके केक के मोल्ड आते हैं, चार एक तरफ आते हैं, चार दूसरी तरफ आते हैं। तो टोटल हमारे जो आते हैं वो करीबन आठ आते हैं। आउटर डायमेंशन हमेशा आपकी नाइन टू पॉइंट फाइव हमेशा ज़्यादा होगी, तो nine point two point five inches हमेशा आपका जो पॉइंट टू फाइव है वो एक्स्ट्रा रहेगा। तो अगर बात करते हैं प्रोडक्शन के लिए नाइन इंच के लिए, तो नौ इंच में अगर देखा जाए तो एक घंटे में दो लॉट निकलेंगे तो करीबन सोलह और दस घंटे में अगर आप देखते हैं इसको तो 10 घंटे में करीबन आपके 160 sponge निकलते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर ट्रे की, तो यहाँ पर जो ट्रे का साइज़ है वो 12 बाई 16 का ट्रे का साइज़ है और यहाँ पर आप चार ट्रे 12 बाई 16 की लगा सकते हैं, जिसमें भी केक को यूज़ किया जाता है। बेकरी में जो Cake sponge यूज़ किया जाता है वो ट्रे में यूज़ किया जाता है और अगर होलसेल में अगर आप अपने केक के sponge की सप्लाई को सेल करते हैं तो वहाँ पर ट्रे के अकॉर्डिंग केक के sponge को सेल किया जाता है, जिससे कि वो ज़्यादा प्रॉफिट इंक्रीज़ करते हैं। वहाँ पर आपके मोल्ड में केक सेल नहीं होते हैं, इसलिए वहाँ पर ट्रे को यूज़ किया जाता है। तो आप बात करते हैं ट्रे के लिए, तो 12 बाई 16 की यहाँ पर चार ट्रे आती है और अगर 30 मिनट के टाइम के ड्यूरेशन के हिसाब से देखते हैं तो यहाँ पर आपके एक घंटे में दो लॉट निकलेंगे और यहाँ पर जो हमारी ट्रे है वो चार और चार दो आठ आठ हमारे Cake sponge के तैयार होंगे। यहाँ पर जो ट्रे है बारह बाय सोलह की है, अगर आप इसे बारह आठ की कर देंगे तो यहाँ पर जो साइज़ है वो आपका डबल हो जाएगा, जैसे अभी चार है वो आठ हो जाएगा। बात करते हैं प्रोडक्शन की, तो हमारी तीस मिनट के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं तो तीस मिनट के अकॉर्डिंग एक घंटे में हमारे आठ ट्रे निकलेंगे और दस घंटे में करीबन अस्सी ट्रे के sponge को आप सेल कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा आप देख सकते हैं यहाँ पर आप चाहे मोल्ड में Cake sponge को बनाएं या ट्रे में बनाएं तो आप दोनों ही तरीके से होल सेल में काफ़ी ज़्यादा काम कर सकते हैं। अगर आप बात करते हैं 45 मिनट के ड्यूरेशन में अगर आप अपने केक के sponge को बेक कर रहे हैं तो अगर 45 मिनट के अकॉर्डिंग चार घंटे में अगर आप तीन घंटे इसे यूज़ करते हैं तो आप चार लॉट लेते हैं तो बत्तीस ट्रे तक का माल आप इसमें तैयार कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर थोड़ी डिटेल्स के बारे में कि आप कैसे मशीन को ऑपरेट कर सकते हैं और क्या टेम्परेचर कंट्रोलर होता है। यहाँ पर आपको दो टेम्परेचर कंट्रोलर मिलते हैं टॉप एंड बॉटम के, जिससे कि आप अपने टेम्परेचर को सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके पास टाइमर का फंक्शन होता है, क्योंकि केक के sponge को बेक करने के लिए आपको टाइमर का फंक्शन सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड है, क्योंकि उसी से आपको एक इंडिकेशन मिलेगी कि आपका जो टाइम है वो पूरा हो चुका है केक के sponge को बेक करने के लिए। अब बात करते हैं और ज़्यादा डिटेल में केक के sponge के बारे में। अगर आप यहाँ पर अंडे का और मैदे का केक के sponge बनाते हैं तो वहाँ पर जो टाइमिंग होती है वो आपकी सिर्फ तीस मिनट के ड्यूरेशन होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर high resistant double tempered glass होता है, जिससे कि आप विदाउट डोर को ओपन किए भी अपनी सभी रेसिपी को देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बता रहा बताया कि अगर आप मैदे और अंडे से यूज़ करते हैं तो वहाँ पर जो टेम्परेचर यूज़ किया जाता है वो टेम्परेचर आपका दो सौ बीस सेल्सियस डिग्री तक के टेम्परेचर यूज़ किया जाता है और 30 मिनट में आपके केक के sponge को रेडी किया जाता है। लेकिन जब प्रीमिक्स के साथ हमेशा केक के sponge को बेक किया जाता है तो वहाँ पर जो उसका टेम्परेचर लिखा होता है प्रीमिक्स के ऊपर आप देखेंगे 175 सेल्सियस डिग्री और 150 सेल्सियस डिग्री का टेम्परेचर लिखा होता है। अगर आप उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अगर अपने केक के sponge को बेक करें तो आपको अप्रॉक्स 40 से 45 मिनट लगेंगे। इसलिए मैंने यहाँ पर जो आपको प्रोडक्शन टाइम है वो 40 से 45 मिनट के अकॉर्डिंग के हिसाब से 45 मिनट और 30 मिनट के ड्यूरेशन का बताया। अगर आप अपने टेम्परेचर को वहाँ पर इंक्रीज़ कर देते हैं, जैसे कि आप देख, आपने देखा होगा प्रीमिक्स पे जो लिखा होता है 175 और 150, अगर आप उसको 190 सेल्सियस डिग्री पे बोथ को करते हैं तो आप अपने जो sponge है वो 35 से 40 मिनट के ड्यूरेशन में बना सकते हैं। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AK service and food equipment channel को, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सके। अब बात करते हैं कि आप इस ओवन को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड होती है वो सिर्फ 100 वाट इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड होती है। आप इसे सिंगल बैटरी इन्वर्टर से कनेक्ट करके भी ऑपरेट कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर इसकी आपको प्राइसिंग की कुछ भी डिटेल चाहिए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं nine seven one seven four six three six seven nine पर, या विजिट कर सकते हैं W W dot A K food equipments dot com पर, जहाँ पर जाके आप और ज़्यादा डिटेल में देख सकते हैं कि आप किस तरीके से केक के sponge को बेक कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपको और भी ज़्यादा मॉडल चाहिए होलसेल के केक के sponge को बेक करने के लिए तो आप हमारे two deck, four tray, three deck, six tray gas oven के मॉडल देख सकते हैं। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और प्लीज़ अपनी ईमेल आईडी या कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर मेंशन कीजिए जिस पे हम आपको कॉन्टैक्ट कर सकें। Thank you for watching our channel.